उस टाइम पे मैंने डिसाइड किया ये पंद्रह दिन का ही टाइम है मेरे पास, जितना भी टाइम है मैं उसमें अपने पूरी एनर्जी डाल देती हूँ, पूरी जान झोंक देती हूँ। पंद्रह दिन में मैं कौन सा यूपीएससी निकाल लूँगी जब मैंने दो बार इतनी प्रिपरेशन के साथ मेरा मार्क्स से थोड़े थोड़े मार्क्स से रह गया, तो पंद्रह दिन में तो बिल्कुल इम्पॉसिबल था। कभी मेरा ये हमेशा से गोल नहीं था कि मुझे यूपीएससी क्रैक करके एक ऑफिसर बनना है। मुझे पता नहीं मैं किस हालत में जाके एग्ज़ाम दे के आई हूँ, क्योंकि इतने दिनों की नींद और कुछ भी नहीं पता मुझे, बस मैंने एग्ज़ाम दे दिया किसी भी तरह करके। मैंने, मेरे दिमाग में बस ये चीज़ थी कि गिव अप नहीं करना है। फर्स्ट ईयर में मेरी दो बैग थी, सेकेंड ईयर में मेरी तीन बैग थी, तो by the end of third semester मेरी पांच बैग इकट्ठी हो गई थी। पांच बैग के साथ तो कोई इमेजिन भी नहीं कर सकता कि वो आगे जाके यूपीएससी क्रैक करे, मतलब इतना हौसला ही नहीं होता है उसके बाद। लेकिन मैंने उस टाइम पे गिव अप नहीं किया, मैंने ये नहीं किया कि मैंने फॉर्म ही नहीं भरा, मैंने तैयारी नहीं करी। उस टाइम पे भी मैंने अपनी पूरी जान लगाई और फाइनली रिजल्ट आपके सामने ही है। नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम shruti sharma है, मैं एक आईएएस ऑफिसर हूँ और करंटली मैं असिस्टेंट डायरेक्टर की पोजीशन सर्व कर रही हूँ रक्षा मंत्रालय में। तो मैं अपनी, अगर ये इस मुकाम पे जहाँ तक मैं पहुँची हूँ उसकी अगर मैं आपको जर्नी बताऊँ तो वो बिल्कुल भी स्मूथ नहीं थी, काफ़ी कठिन मेरा सफ़र रहा है, तो मैं वो आपसे शेयर करना चाहती हूँ। तो जिस फैमिली में मैं पैदा हुई थी, मेरे दादाजी का बिज़नेस था, टेक्सटाइल केमिकल्स का उनका एक बिज़नेस था। सब लोग उस बिज़नेस को ही चलाते थे, दूर दूर तक किसी ने कोई जॉब नहीं करी थी। मेरा लेकिन समहाउ किसी तरह, मुझे भी नहीं मालूम कैसे, थोड़ा सा पढ़ाई की तरफ ओरिएंटेशन था, थोड़ा मेरा झुकाव रहा है पढ़ाई की तरफ, क्योंकि शायद मेरे फादर जो थे वो काफ़ी पुश करते थे मुझे कि पढ़ने को वो एक इम्पोर्टेंस देते थे। क्योंकि जॉइंट फैमिली थी तो हमें अपनी जो ज़रूरतें थी वो सब, जितना भी घर में ज़रूरतें थी वो एक ही तरह तरफ से पूरी होती थी। बेसिक ज़रूरतें तो पूरी हो जाती, जो भी कुछ एक्स्ट्रा होता था उसके लिए कभी-कभी मदर को आ, मेरे नाना जी से बात करनी पड़ती थी। उस टाइम पे मुझे इंडिपेंडेंस की इम्पोर्टेंस समझ आई और उस समय मुझे लगा कि मुझे एक ऐसी मुकाम पे जाना है जहाँ पे मैं इंडिपेंडेंटली अपने डिसीजंस ले पाऊँ, मुझे और लोगों पे, आसपास के लोगों पे निर्भर ना होना पड़े अपनी छोटी-छोटी चीज़ों के लिए। कॉलेज में बीटेक में एडमिशन हुआ। अब बीटेक में जब कॉलेज लाइफ एक बार शुरू होती है तो सब लोग थोड़ा भटक जाते ही हैं, तो आ, मेरे साथ भी यही हुआ। मैंने थोड़ा बहुत पढ़ाई को लाइटली लिया और मेरी बैक आने लग गई। बट समहाउ मेरे दोस्तों वगैरह ने मुझे मोटिवेट किया और मैंने एग्ज़ाम, मतलब मैंने अपनी बैक्स क्लियर करी। सबसे पहला टारगेट ये था कि बैक क्लियर करनी थी, तो मैंने बैक क्लियर करी। उसके बाद उस टाइम तक तो हमें पता भी नहीं था कि यूपीएससी करके कोई एग्ज़ाम होता है या गेट या कैट कुछ होता है। उस टाइम तो बस एग्ज़ाम में पास हो जाओ वही काफ़ी था। 2014 से 15 का दौर, उस टाइम पे मुझे दोनों चीज़ों से जूझना था। एक तो अपने फादर की इलनेस जो कि एक कांस्टेंट स्ट्रगल थी, प्लस एक अपने करियर को भी सेटल करना था, क्योंकि वो पीक टाइम था जब करियर सेटल करना होता है।
एंड मेरे पे जिम्मेदारियां भी थी। तो उसके बाद क्या हुआ, 2000 उस टाइम में मैंने किसी तरह करके अपनी तैयारी कंटिन्यू रखी और 2015 में मैंने गेट का एग्ज़ाम काफ़ी अच्छी रैंक से निकाल लिया। और क्योंकि फादर का कहना था कि आईआईटी पास का लो, तो मैंने आईआईटी दिल्ली में एमटेक में एडमिशन ले लिया। अब आईआईटी दिल्ली में मैंने एडमिशन लिया 2015 में मैंने 2014 में मैंने फर्स्ट टाइम यूपीएससी वैसे ही एग्ज़ाम देख लिया था, यूपीएससी का इंजीनियरिंग सर्विसेज एग्ज़ाम। दोस्तों के कहने पे मैंने वैसे ही एक अटेम्प्ट दिया और मेरा बाय चांस सिर्फ दो मार्क्स से रहा। तो उस टाइम मुझे लगा कि शायद एक जॉब सिक्योर करने के लिए मैं एग्ज़ाम दे सकती हूँ। तो मैंने फिर अगले साल भी मैंने सोचा कि अगले साल इसको और मेहनत करके दिया जाए तो शायद मैं एग्ज़ाम निकाल लूँ और मेरे पास एक जॉब हो जाएगी। कभी मेरा ये हमेशा से गोल नहीं था कि मुझे यूपीएससी क्रैक करके एक ऑफिसर बनना है, बट क्योंकि मुझे एक जॉब की रिक्वायरमेंट थी और मेरे लिए सबसे इम्पॉर्टेंट रिक्वायरमेंट थी कि मुझे इमीडिएट स्टेबिलिटी चाहिए जो कि कोई और जॉब नहीं दे सकती थी, तो मैं इसी की तरफ बढ़ी आगे। 2015 में मैंने बहुत ही मेहनत के साथ ये एग्ज़ाम दोबारा से दिया और मेरा फिर से सात मार्क्स से रह गया और उसी साल मेरे फादर एक्सपायर कर गए। तो ये वाला पीरियड मेरे लिए एक्चुअली बिल्कुल मैं टूट चुकी थी उस टाइम पर, मुझे समझ नहीं आ रहा था और मुझे ये लगा कि शायद मेरे डेस्टिनी में ही नहीं है कि मुझे ईएस बनना भी है। और वो टाइम मेरे लिए काफ़ी, मैं बिल्कुल ये मान लो कि मैं बिल्कुल डिप्रेशन में ही जा चुकी थी दो तीन महीने के लिए, पर मैंने गिव अप नहीं किया। तो 2016 में मैंने दोस्तों के ही कहने पे एक बार फिर से आखिरी बार दोबारा यूपीएससी ईएस का फॉर्म भर दिया। और उस टाइम की बात यह है कि पंद्रह दिन का मेरे पास टाइम था एमटेक के एग्ज़ाम्स ख़त्म होने और यूपीएससी के एग्ज़ाम के बीच के दिनों का। उस टाइम पे मैंने डिसाइड किया कि पंद्रह दिन का ही टाइम है मेरे पास, जितना भी टाइम है मैं उसमें अपने पूरी एनर्जी डाल देती हूँ, पूरी जान झोंक देती हूँ। उसके बाद देखती हूँ अगर नहीं हुआ तो फिर वैसे ही ठीक है, तो मान लेंगे कि किस्मत में नहीं था। तो मैंने अपने आप को बिल्कुल एनर अपनी पूरी जान लगा दी प्रिपरेशन में। उन पंद्रह दिन के समय में मुझे याद है कि मैं हर दिन सिर्फ दो घंटे की मैंने नींद ली है और मैंने किसी भी तरह करके, इतना वास्ट सिलेबस होता है जो भी ईएससी देता है उन्हें पता है कि सिलेबस पंद्रह दिन के लायक का नहीं होता। मैंने सिर्फ इस चीज़ पे फोकस किया कि मैं किस तरह पंद्रह दिन में अपना मैक्सिमम दे पाऊँ। पंद्रह दिन के बाद जब तीन दिन का एग्ज़ाम होता है, उन दिनों भी मुझे पता नहीं मैं किस हालत में जाके एग्ज़ाम दे के आई हूँ, क्योंकि इतने दिनों की नींद और कुछ भी नहीं पता मुझे, बस मैंने एग्ज़ाम दे दिया किसी भी तरह करके। मैंने, मेरे दिमाग में बस ये चीज़ थी कि गिव अप नहीं करना है। ये चीज़ मैंने अपनी सीख ली थी, अपने जहन में बिल्कुल बैठा ली थी कि गिव अप नहीं करना है। और उस पंद्रह दिन के स्ट्रगल और कठिन मेहनत के बाद वो दिन भी आया जब फाइनली मैंने ये एग्ज़ाम क्रैक कर लिया।
तो आ, मैं अपनी स्टोरी से सिर्फ ये मैसेज आप सबको देना चाहती हूँ कि कभी गिव अप नहीं करना। कितनी भी कठिन परिस्थितियाँ हों, कितनी भी मुश्किलें हों, आप कभी भी गिव अप वाली चीज़ अपने दिमाग में मत लाने आने देना। कभी भी लॉजिक को इस चीज़ में मत डालना। कभी भी आपको प्रैक्टिकली लगेगा चीज़ें इम्पॉसिबल है, हो ही नहीं सकता। आपको लगेगा, मैंने भी यही सोचा था पंद्रह दिन में मैं कौन सा यूपीएससी निकाल लूँगी, जब मैंने दो बार इतनी प्रिपरेशन के साथ मेरा मार्क्स से थोड़े थोड़े मार्क्स से रह गया, तो पंद्रह दिन में तो बिल्कुल इम्पॉसिबल था। लेकिन मैंने उस टाइम पे गिव अप नहीं किया। जब आप गिव अप नहीं करते, अपना कंटिन्यू एफर्ट देते रहते उसी चीज़ में, तो आपके लिए सक्सेस कहीं ना कहीं किसी ना किसी मोड़ पे वेट कर ही रही होती है। तो सक्सेस आपको गारंटीड मिलेगी।